नमस्कार डिली डारी न्यूज में आप सभी का स्वागत है भात और स्रीलंका के बीच खेले जा रहे दूसरे करके टेस्ट मैच के तीसे दिन स्रीलंका ने दूसरी इनिंग में अच्छी बल्ले वाजी की है ती तक स्रीलंका ने निर्धारित 29 ओवरों में 188 रन वना लिया है वो भी केवल एक विगट के नुकसान पर हाला कि स्रीलंका को दूसरी पारी में भी तरंगा के रूप में जल्दी विगट गिर गया था लेकिन उसके बातकुसल मेंडिस और करूर अतने ने सांदार साज़दारी करकर स्रीलंका ये टीम को एक विगट के नुकसान पर 188 तक पहुचा दिया आपको बता दें कि स्रीलंका अभी भी भारत से 321 पीछ है अगर उसे टेस्ट को ड्रॉ कराना है तो अगले तीन दिन अच्छी खासी बल्लेवाजी करनी होगी आपको बता दें कि भारती टीम इस मैंच में भी सांदार प्रदसम कर जीत की दहिस तक पहुच गई है अगर भारती टीम को जल्दी इसी सेशन में 2-3 विगट शुरुआत में मिल जाएं तो हो सकता है कि मैच आज ही खतम हो जाए लेकिन जिस तरीके से कोसल मेंडेस वकर उन्रतने बैटिंग कर रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि भारत को अब कल तक तो इंत्यार कर नहीं होगा